जीवन के सफर में राही मिलते हैं बिछड़ जाने को और दे जाते हैं यादे तनहाई में तड़पने को देवानन्द साहाब की चर्चित फिल्म मुनीम जी का ये गीत हर पहलू से काफी बाते दर्शाता है अगर इस गीत को किसी के जीवन से जोड़ा जाए तो एक नई कहानी बन जाएगी खेर कुछ लोग मिलकर बिछड़ जाते हैं और कुछ लोगों को हम खुद भूला देते हैं ये भूल जाना इस हद तक होता है कि एक मोड पर आकर हम उन यादों को भी भूल जाते हैं हिंदी सिनेमा युग में एक व्यक्ति जिसने 436 फिल्मों में काम किया है और उसके योगदान को दुनिया भूल भी जाती है ये अपमान जनक वाक्या जिसके नसीब में आया है उस बहतरी नैक्टर सुन्दर के कहानी सुन्दर जी का जन ब्रिटिश कालीन भारत के लाहोर में हुआ था वो तारीक थी 14 मार्च 1908 आज के समय में सुन्दर जी का इतिहास पूरी तरह से लुफ्थ हो चुका है ये हमारा दुरभग्य है जिसने लगभग 40 दशक तक हमारा मनुरंजन किया उस शक्स को हम यू ही भूल जाते हैं यहां हम उन लोगों को याद रखते हैं जिन्होंने अपने अपने जमाने में कोई कॉन्ट्रूरसी की हो पर सुन्दर जी हमेशा सिर्फ अभिने से जुड़े रहे ज्यादतर हसी मजाग किरदार निभाने वाले सुन्दर ने अपने जीवन की पहली फिल्म 1949 में की थी वो फिल्म थी इंपीरियल मेल 1949 से शुरू हुआ उनका करियर अगले 40 साल तक चलता रहा कई सारे बहतरीन किरदार देने वाले सुन्दर की आखरी फिल्म बहुरानी थी जो 1989 में रिलीज हुई थी वो ना केवल अच्छे अभिनेता थे बलकि गायक भी थे 1954 की मस्ताना, 1967 की उपकार, जिद, उनिसो चौपन की चाननी चौक और लाल किला जैसी फिल्मों में उन्होंने अपनी आवाज भी दी थी आपने कई सारे फिल्मों में उन्हें अभिने करते हुए देखा होगा पर आपको पता ही नहीं चला होगा कि इनका नाम सुन्दर है 1968 की फिल्म आबरू में उन्होंने टुन्टुन के पती का किरदार निभाया था और टुन्टुन को ओ मेरी विस्की रानी कहकर पुकारने का मजाकिया अंदाज निराला था 1955 की सूपर हिट फिल्म सीमा में सुन्दर का मुरली धार नाम का बहतरीन किरदार था इस फिल्म में अभिनेता बलराज सहानी के साथ उन्होंने तड़ जोड़ अभिने किया था उसी तरह 1958 की धमाकेदार फिल्म हावडा ब्रिज में भी सुन्दर कलाकारी करते नजर आते हैं इस फिल्म का चर्चित गीत मैं जान गई तुझे सहिया सुन्दर पर ही फिल्म आया गया है इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो कितने बड़े कलाकार थे इसके अलावा देवानन साहब की खुपसूरत फिल्म सोलवा साल तो आपने देखी ही होगी इस फिल्म का वो गाना आज भी टीवी पर आता है है अपना दिल तो आवारा ना जाने किस पे आएगा इस गीत में जो व्यक्ति माउत ओगन बजा रहे हैं बस यही है सुन्दर 40 साल से भी ज्यादा समय फिल्म जगत में अग्यात रूप में रहने वाले सुन्दर ने आंखरी सास 5 मार्च 1992 कुली असी का जमाना आते आते सुन्दर जी उन फिल्मों में भी दिखे जिन में फिल्म मेकर्ज ने उन्हें क्रेडिट देना भी ज़रूरी नहीं समझा कितनी दुख परी बात है ना अगर आपके पास सुन्दर जी के बारे में कोई भी जानकारी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताईएगा तो मैं थी आपकी अनामिका मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी यह हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईएगा और हमारे चैनल बयोग्रफी आन्ड रियल लाइफ स्चोरीज को सब्सक्राइब करना न भूले नमस्कार